बृजभूषण शरण सिंह पिछले सात महीने से मीडिया में छाए हुए हैं जगह जगह पर सुर्खियाँ बटोर रहे हैं, लेकिन इन पर एक आरोप लगा हुआ है यौन शोषण का, जिसे लेकर पहलवानों ने जंतर मंतर पर धरना प्रदर्शन किया था। लेकिन अभी बृजभूषण शरण सिंह को राउज एवेन्यू कोर्ट के तहत जमानत मिली हुई है, लेकिन कोर्ट का सख्त आदेश है कि बृजभूषण शरण सिंह विदेशी दौरे पर नहीं जा सकते। लेकिन देर रात कुछ पहलवान बृजभूषण शरण सिंह से मिलने उसके घर पहुँचे। इनमें वे पहलवान भी शामिल थे जो विनेश बजरंग के साथ धरने प्रदर्शन में शामिल हुए थे। पहलवान मोहन का कहना है कि हम धरने में शामिल थे, लेकिन वहाँ पर हमें राजनीति लगी, इसलिए हम आपसे मिलने आए हैं।
देखिए, ये लोग लगभग हज़ार की संख्या में आना चाहते थे, तो मैंने इनको बताया कि दो आने की ज़रूरत नहीं है, सबको परेशान करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ चुनिंदा लोग आ जाएं। आप देख रहे हैं हरियाणा की तमाम हमारी माताएं, बहनें, कोई खिलाड़ी की माँ है, कोई स्वयं खिलाड़ी रह चुकी है, कोई खिलाड़ी की कोच है, बहुत बड़ी मात्रा में ये पहलवान आए हैं और इनकी कुछ समस्याएं हैं। इन समस्याओं को हमने सुना है, मैंने आश्वासन दिया है कि इनकी बात मैं माननीय गृह मंत्री जी और गृह मंत्री जी के माध्यम से प्रधानमंत्री जी तक पहुंचाऊंगा और मुझे उम्मीद है कि ये सारी बातें जब गृह मंत्री जी तक पहुंचेगी या प्रधानमंत्री जी तक पहुंचेंगी तो इनके कष्ट का निवारण होगा। दूसरा, थोड़ा सा खेल की गतिविधि भी ठप है, जैसे कुश्ती संघ का जो विवाद काफ़ी दिनों से चल रहा है, उसको लेकर के नेशनल नहीं हो रहा है, जूनियर नहीं हो रहा है, ट्रायल की भी अपनी अपनी कुछ समस्याएं हैं, उसको लेकर के कुछ बच्चे चिंतित हैं और बहुत बड़ी संख्या में बच्चे मिलना चाहते थे। मैंने इनकी संख्या हज़ारों होने वाली थी। जहाँ तक मुझे लगता है कि इसमें तमाम ऐसे बच्चे हैं जो पहले धरने पर मेरे खिलाफ बैठे थे, वो बच्चे भी हैं और वो बच्चे भी मिलना चाहते हैं, लेकिन मैंने कहा इतनी भीड़ की ज़रूरत नहीं है और हमारा बच्चों से कोई बैर नहीं है, खिलाड़ियों से कोई बैर नहीं है। हमारा समभाव रहता है, चाहे महाराष्ट्र का हो चाहे हरियाणा का हो, बच्चे हैं और ये बच्चे जो खिलाड़ी होते हैं सब मान करके चलो कि सामान्य परिवार से या कह लो गरीब परिवार से, मतलब जो निचले पायदान पर या दूसरे पायदान पर खड़े हैं उन्हीं के बच्चे खिलाड़ी बनते हैं। कुछ लोगों को बड़े भी बनते होंगे। तो इन हमें ये कुछ उम्मीद के साथ आए हैं, इनकी बात मैं सरकार तक पहुंचाऊंगा और इनको भरोसा दिलाता हूं कि इनकी बात सरकार तक पहुंचेगी, हमारे मोदी जी या अमित शाह जी, गृह मंत्री जी तक बात पहुंचेगी तो ज़रूर इसको संज्ञान में।
ये वही खिलाड़ी है जो जंतर मंतर पर धरना प्रदर्शन कर रहे थे। इनका कहना है कि आपको प्रोटेस्ट किया जा रहा है, अब ये आपका समर्थन करेंगे, आपके साथ रहेंगे।
देखिए, मैं पहले से कह रहा था कि हरियाणा में पचासी बनाम पंद्रह का था, अब तो पंचानवे बनाम पाँच का हो गया है। मुझे कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। मैं एक गांव गरीब परिवार से निकल करके यहाँ आया हूँ। मैं जानता हूँ कि गांव की समस्याएं क्या होती है, कितने कष्ट सहते हैं गार्जियन अपने बच्चे को कामयाब करने के लिए, और इसलिए मेरा किसी बच्चे से कोई बैर नहीं है। और अब तो सारी चीज़ें खुद स्पष्ट हो रही हैं, सारी चीज़ें खुद स्पष्ट हो रही हैं। आप स्वयं देख रहे होंगे कि आ, मीडिया में मेरे खिलाफ क्या था, आज क्या है, आगे क्या होगा। मैंने कभी बच्चों का बुरा नहीं चाहा है और ना आगे चाहूँगा। और मेरे लिए वैसे हरियाणा वैसे उत्तर प्रदेश। और आज फिर करना चाहता हूँ, हरियाणा खेल का सिरमौर है और हरियाणा के बच्चे अगर खेल का सिरमौर हैं, देश का मान बढ़ाते हैं, तो उसके पीछे उनकी माँ, उनके माँ बाप का त्याग है, बलिदान है, जो सेक्रीफाइस करते हैं अपने बच्चे के लिए। इस नाते आज हरियाणा खेल का सिरमौर है। और आपके चैनल के माध्यम से मैं अपने सभी माताओं बहनों को सबको आश्वासन देता हूँ, परेशान मत होइए, मोदी जी तक और गृह मंत्री जी तक आपकी बात पहुँचाऊँगा। और इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद।